अनाथ बच्ची का विशाल मुर्गी घर। बहुत से पहले की बात है, सम्राट नाम का एक जादूगर था जो लोगों को अपना जादू दिखाया करता था। दूर दूर से लोग उसका जादू देखने आया करते थे और वो अपना जीवन यापन किया करता था। उसके घर में उसके अलावा और कोई नहीं था, वो अकेला ही उस घर में रहता था। एक बीमारी के चलते उसे अपना सब काम छोड़ना पड़ा और अब वो बूढ़ा भी हो गया था। उसके पास एक मुर्गी भी थी। जादूगर ने अपनी मुर्गी का नाम रानी रखा था, जिससे वो जादू भी दिखाया करता था। लेकिन बीमार रहने की वजह से अब उसका शरीर बहुत कमजोर हो गया था। उसे इस बात का एहसास हो गया था कि अब वह ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह सकता, इसलिए वह अपनी मुर्गी को एक सही इंसान को देना चाहता था जो उस मुर्गी की देखभाल कर सके।
<laughs> रानी, तुमने मेरा बहुत साथ दिया है, लेकिन अब मेरे पास ज्यादा समय नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें तुम्हारे नए मालिक के पास भेजने जा रहा हूँ। <coughs> जैसे तुमने हमेशा मेरा साथ दिया, मैं चाहता हूँ कि तुम अपने नए मालिक का भी वैसे ही साथ देना।
वो मुर्गी बिना कुछ बोले उस जादूगर की तरफ देखती रहती है। फिर वो जादूगर उसके नए मालिक की तलाश में चल पड़ता है। जाते जाते वह एक साहूकार की दुकान पर पहुंचता है। जादूगर के हाथ में वह सुनहरे रंग की मुर्गी भी थी। जादूगर साहूकार के पास जाता है और बोलता है,
जनाब, कुछ खाने को मिलेगा? मैं और मेरी मुर्गी रानी बहुत भूखे हैं, अगर कुछ खाने को मिल जाए तो आपका बहुत उपकार होगा।
साहूकार उस जादूगर और उसकी सुनहरे रंग की मुर्गी रानी की तरफ देखता है और सोचता है, खाने के लिए खाना तो मिल जाएगा, लेकिन ये बता, ये साथ में मुर्गी लेकर कहाँ जा रहा है? इसको देता जा, बदले में तुझे खाना दे दूंगा। उसकी बातों से वह जादूगर समझ गया था कि वो बहुत लालची इंसान है और ये उसकी मुर्गी को नुकसान पहुंचा सकता है, और वह जादूगर बिना कुछ बोले वहां से चला जाता है। आगे जाते जाते जादूगर एक पहलवान के पास पहुंच जाता है जो घर के आंगन में बैठकर खाना खा रहा था। जादूगर उससे बोलता है,
कुछ खाने को मिलेगा क्या मुझे और मेरी मुर्गी रानी को? <coughs> बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को मिल जाए तो आपकी बड़ी कृपा होगी।
पहलवान जैसे ही उस सुनहरे रंग की मुर्गी को देखता है, उसके मुंह में पानी आ जाता है। सुनहरे रंग की मुर्गी, इसको खाने में तो बहुत मजा आएगा। ये मुर्गी कहाँ से मिली तुम्हें? चल इस मुर्गी को मुझे दे जा और ये ले एक रोटी, इसको खिला लेना।
मैं ये मुर्गी नहीं दे सकता।
देख, फोकट में तो तुझे मैं कुछ नहीं देने वाला। वैसे भी तू खुद तो खाना खा नहीं सकता, तो इस मुर्गी को क्या खिलाएगा? मेरी बात मान, मुझे देता जा इसे। इसके बदले में मैं तुझे पाँच सौ रुपए देता हूँ। जादूगर समझ गया कि ये पहलवान भी मुर्गी का ध्यान नहीं रखेगा, बल्कि उसे खा जाएगा। जादूगर वहाँ से चला जाता है। ऐसे ही दो दिन हो जाते हैं, लेकिन अभी तक जादूगर को कोई ऐसा इंसान नहीं मिला था जिस पे जादूगर को भरोसा हो, जो उसकी मुर्गी रानी का ध्यान रख सके। ऐसे ही जादूगर एक गांव में पहुंच जाता है। वहां जाते जाते वह एक घर में पहुंच जाता है, जहां एक छोटी सी झोपड़ी थी।
कोई है यहाँ जो भूखे को खाना खिला सके?
जादूगर की आवाज सुनकर उस झोपड़ी में से एक लड़की बाहर आती है, जिसका नाम मुन्नी था।
बाबा जी, क्या चाहिए आपको?
बेटा, बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को मिलेगा? <laughs> मैंने और मेरी रानी ने कल से कुछ नहीं खाया। कुछ खाने को मिल जाए तो तुम्हारा भला होगा।
जी बाबा, घर में खाना तो नहीं है, आप एक मिनट रुको।
और मुन्नी अंदर जाती है और वह एक सूखी रोटी लाती है।
बाबा, ये एक सूखी रोटी है, आप ये रख लीजिए, आगे जाकर किसी से सब्जी लेकर इसे खा लेना।
जादूगर मुन्नी से बहुत खुश होता है।
बेटा, तुम बहुत दयालु हो। तुम्हारे पास जो एक सूखी रोटी पड़ी थी, तुमने वो बिना किसी स्वार्थ के मुझे दे दी। भगवान तुम्हें हमेशा खुश रखेगा।
जादूगर की बात सुनकर मुन्नी की आंखों में आंसू आ जाते हैं।
<laughs> बाबा, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। जब से होश संभाला है तब से अकेली हूँ। मेरे माँ पापा मुझे अकेला छोड़कर भगवान के पास चले गए। मेरा कोई दोस्त भी नहीं है।
तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ। जादूगर अपनी सुनहरे रंग की मुर्गी रानी को मुन्नी को दे देता है।
अरे, सुनहरे रंग की मुर्गी, मैंने ऐसी मुर्गी कभी नहीं देखी, ये तो बहुत सुंदर है।
मुन्नी उस मुर्गी को देखकर बहुत खुश होती है।
ये मेरी सबसे कीमती चीज है जो मैं तुम्हें दे रहा हूँ।
जादूगर अपने बारे में सब कुछ मुन्नी को बताता है।
मैं एक जादूगर था, लोगों को जादू दिखाता था और इस मुर्गी ने हमेशा मेरा साथ दिया है। लेकिन अब इस बीमारी के चलते मेरा शरीर बहुत कमजोर हो गया है और अब मैं इस मुर्गी का ख्याल नहीं रख सकता।
और न जाने कब मेरी मृत्यु हो जाए। इसलिए मैं किसी ऐसे इंसान की तलाश में था जो मेरी मुर्गी रानी का ध्यान रख सके।
आप चिंता मत करिए, आज से ये मुर्गी मेरी दोस्त है और मैं इसका हमेशा ध्यान रखूंगी।
मैंने अपनी सारी शक्तियां मुर्गी को दे दी है। अब ये कोई साधारण मुर्गी नहीं रही बेटा।
और वह जादूगर वहां से चला जाता है। अब मुन्नी उस सुनहरे रंग की मुर्गी के साथ बहुत खुश थी। जहां जहां मुन्नी जाती, मुर्गी की मुन्नी भी उसके पीछे पीछे घूमती रहती थी। अब मुन्नी और मुर्गी दोनों आपस में बहुत बातें करते थे।
मुर्गी रानी, तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो। जब से तुम आई हो मुझे बिल्कुल भी अकेला महसूस नहीं होता।
तुम बहुत अच्छी हो, मुझे भी तुम्हारे साथ रहना अच्छा लगता है। एक दिन मौसम बहुत खराब हो जाता है और बहुत जोर से बारिश होने लगती है। बारिश की वजह से मुन्नी की झोपड़ी में पानी गिरने लगता है, क्योंकि मुन्नी की झोपड़ी की छत बहुत जगह से टूट गई थी और पानी पूरी झोपड़ी में भरने लगता है। मुन्नी मुर्गी को पकड़कर एक कोने में जाने लगती है। तभी वो मुर्गी बोलती है, मुन्नी मेरी दोस्त, तुम चिंता मत करो, जैसा मैं कहती हूँ तुम वैसा करो। तभी वह मुर्गी एक बड़े से विशाल सोने के घर में बदल जाती है। मुन्नी, तुम इस दरवाजे से अंदर आ जाओ, जहाँ तुम्हारी जरूरत की सभी चीजें हैं। मैं एक जादुई मुर्गी हूँ, तुम जल्दी से अंदर आ जाओ मेरी दोस्त। फिर मुन्नी मुर्गी के अंदर चली जाती है और वो देखती है कि अंदर से वह मुर्गी का घर किसी महल से कम नहीं था। वहां मुन्नी की जरूरत की सभी चीजें थी। बड़ा सा बेड और साथ में बड़ा सा रसोई घर भी था, जहां खाने का बहुत सारा सामान पड़ा था। अब मुन्नी उस सोने की मुर्गी के घर में रहने लगी और वो बहुत खुश थी। एक दिन एक बूढ़ा बाबा लोगों के घरों में जाकर कुछ खाने के लिए मांग रहा था।
बेटा, कुछ खाने को खिला दो, बहुत भूख लगी है।
तभी बड़े से घर में से एक औरत बाहर आती है और उस बाबा को देखकर गुस्से से बोलती है, जब देखो कोई ना कोई मांगने चला आता है, चलो भागो यहाँ से।
बेटा, खाना नहीं तो थोड़ा पानी ही पिला दो, सुबह से चल के थक चुका हूँ, बहुत प्यास लग रही है।
तुमको सुनाई नहीं दिया? अभी के अभी यहाँ से निकलो, मेरे पास ना खाने को है और ना ही कोई पानी है, न जाने क्यों रोज रोज मांगने आ जाते हैं। और वो औरत उस बाबा को कुछ भी नहीं देती और उसे वहां से जाने को बोलती है। बाबा बिना कुछ बोले वहां से जाने लगता है। उसी गली में एक छोटी सी लड़की भीख मांग रही थी, जिसका नाम मुन्नी था। उसके साथ भी हर रोज ये सब होता था। बहुत सारे घर पर मांगने पर ही एक घर से खाना मिल पाता था। वो उस बूढ़े बाबा के पास जाती है और उनसे बोलती है,
बाबा, आपको भूख लगी है?
एक लड़की उनके सामने खड़ी थी जिसने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे और एक कंधे पर थैला लटकाया हुआ था।
बेटा, बहुत प्यास लगी है, लेकिन इन अमीरों की बस्ती में सब गरीब हैं, कोई पानी तक नहीं पिला सकता।
बाबा, शहर के साथ ही जंगल है और थोड़ी दूर जाकर मेरी एक कुटिया है। क्या आप मेरे साथ वहाँ चल सकते हो? मैं आपको वहाँ पानी पिला सकती हूँ और मेरे पास थोड़ा सा खाना भी है, आप खा लेना।
मुन्नी की बात सुनकर बाबा खुशी से मुन्नी के साथ चलने के लिए तैयार हो जाते हैं। तभी बाबा मुन्नी से पूछते हैं,
बेटा, तुम्हारे माँ बाप कहाँ हैं?
बाबा, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है।
मुन्नी की उम्र अभी नौ साल की थी और वो लोगों के घरों से भीख मांगती थी। जो कुछ मिलता था बस उसी से वो अपना गुजारा करती थी। मुन्नी जब पाँच साल की थी तब उसके माता पिता उसे छोड़कर चले गए थे। तभी से वो अकेले रह रही थी। मुन्नी गांव से थोड़ी दूर एक टूटी फूटी झोपड़ी में रहती थी। वहां मुन्नी के अलावा और कोई नहीं था। मुन्नी को अकेले में बहुत डर लगता था और वो अपने माँ पापा को याद करके सो जाती थी। कुछ ही देर बाद मुन्नी बाबा के साथ घर पहुंच जाती है और वो बाबा को पानी पिलाती है।
बाबा, मेरे पास ये एक रोटी है, आप खा लीजिए।
बेटा, लेकिन तुम्हारे पास भी तो एक ही रोटी है, फिर भी तुम मुझे अपने हिस्से की रोटी दे रही हो।
बाबा, आप इसे खा लीजिए, मैं कहीं और से ले लूंगी। अभी मुझसे ज्यादा आपको इसकी जरूरत है, तो आप इसे खा लीजिए।
शाबाश बेटा, तुमसे मैं बहुत खुश हूँ। तुम बहुत ही नेक दिल हो। मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ।
तभी वो बाबा अपनी शक्ति से अपने हाथ में एक मुर्गी ले आते हैं।
ये लो मुर्गी, तुम इसको अपने साथ रखना। ये बुरे वक्त में हमेशा तुम्हारी सहायता करेगी और तुम जैसी हो हमेशा वैसी ही रहना, दूसरों की हमेशा मदद करते रहना।
मुन्नी उस मुर्गी को अपने साथ रखती थी। जब भी वो कहीं जाती तो लोग उसके हाथ में मुर्गी देखकर उसे मांगने लग जाते, लेकिन मुन्नी हर बार मना कर देती थी। एक दिन मुन्नी के घर खाने के लिए कुछ नहीं था। जो कुछ अनाज था वो उसने मुर्गी को डाल दिया था।
बहुत भूख लग रही है, लेकिन खाने के लिए तो कुछ भी नहीं है। चलो शहर जाकर मांगती हूँ।
तभी मुन्नी का ध्यान उसकी मुर्गी के ऊपर जाता है। मुर्गी ने एक अंडा दिया था और वो अंडा सुनहरे रंग का था।
अरे, ये कैसा अंडा है? मैंने तो पहले इतना चमकदार अंडा कभी नहीं देखा।
तभी वो मुर्गी बोलती है, ये कोई साधारण अंडा नहीं है, ये सोने का अंडा है। उसको बोलता देख मुन्नी घबरा जाती है।
अरे तुम बोल सकती हो?
घबराओ मत, मैं एक जादुई मुर्गी हूँ। तुम बहुत दयालु और अच्छे स्वभाव की हो। ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए उपहार है। मुन्नी उस अंडे को उठा लेती है और गांव में एक सुनार को वो अंडा बेच देती है।
सेठ जी, क्या आप सोने की चीज खरीद लेते हो?
अरे तेरे पास क्या है सोने का बेचने के लिए? कहीं से कुछ चुरा कर तो नहीं लाई?
नहीं, मैंने कोई चोरी नहीं की।
ठीक है, दिखा, क्या बेचना है तुझे? मुन्नी सुनार को वो अंडा दिखाती है। अरे ये तो सोने का अंडा है, ये तुझे कहाँ से मिल गया?
वो छोड़ो, ये बताओ तुम इसे खरीद सकते हो या नहीं?
अरे हाँ हाँ, मैं इसे खरीद लूंगा। सुनार मुन्नी को उस अंडे के बदले पैसे दे देता है और मुन्नी पैसे लेकर अपने लिए ढेर सारा राशन और सामान ले आती है। ये लड़की तो यहाँ भीख मांगा करती थी, तो फिर आज इसके हाथ ये सोने का अंडा कहाँ से आ गया? अब रोज सुबह वो मुर्गी उसे एक सोने का अंडा देती और मुन्नी उसे सुनार को बेचकर पैसे ले आती और उन पैसों से वो लोगों की मदद करती थी। गरीब लोगों को राशन लाकर दिया करती थी। मुन्नी हर जरूरतमंद इंसान और जानवरों की भी मदद करती थी और उस मुर्गी का भी बहुत ख्याल रखती थी। अब वो मुर्गी के साथ ही अपने दुख सुख की बातें किया करती थी। एक दिन जब मुन्नी सुनार को अंडा बेचकर आती है तो सुनार अपने आदमियों को मुन्नी का पीछा करने के लिए बोलता है। रामू, इस लड़की का पीछा करो और देखो ये रोज सोने का अंडा कहाँ से ला रही है। सुनार का आदमी मुन्नी के पीछे पीछे जाता है और वो देखता है कि उसके घर में एक मुर्गी है। रामू मुन्नी को मुर्गी से बात करते हुए देख लेता है और सुनार के पास जाकर उसे सारी बात बता देता है। सेठ जी, उस लड़की के पास तो एक बोलने वाली मुर्गी है, जरूर वो मुर्गी ही उसे अंडा देती है। अच्छा, तो एक काम करो, आज रात को ही उस मुर्गी को वहां से उठाकर यहाँ ले आओ। और रात होने पर सुनार का आदमी उस मुर्गी को चुरा लेता है। सुबह हो जाने पर जब मुन्नी देखती है कि मुर्गी अपनी जगह पर नहीं है तो वो बहुत परेशान हो जाती है।
अरे ये मुर्गी कहाँ गई? कहीं कोई बिल्ली उसे उठाकर तो नहीं ले गई?
अरे रामू, इस मुर्गी ने तो अभी तक एक भी अंडा नहीं दिया और ना ही ये कुछ बोल रही है। तूने सच में इसे बोलते हुए सुना है ना? हाँ सेठ जी, ये मुर्गी बोल रही थी। ए मुर्गी, बता तू अंडा क्यों नहीं दे रही? लेकिन वो मुर्गी कुछ नहीं बोलती। मुझे तो बस ये एक साधारण सी मुर्गी लग रही है, जाओ उस लड़की को पकड़ कर लाओ।
सुनार का आदमी रामू मुन्नी को उसके घर से उठा कर ले आता है। ए लड़की, चल इस मुर्गी से अंडा मांग, वरना हम इसे मार देंगे।
नहीं सेठ जी, ऐसा मत कीजिए, मैं आपको सोने का अंडा मांग कर देती हूँ। हे जादुई मुर्गी, कृपया मुझे एक सोने का अंडा दे दो, वरना ये हम दोनों को जान से मार देंगे।
और वो मुर्गी एक सोने का अंडा दे देती है। सोने का अंडा देखकर सुनार बहुत खुश हो जाता है। ये मुर्गी तो सच में जादुई है, इसकी मदद से अब मैं दुनिया का सबसे अमीर इंसान बन जाऊंगा। <laughs> और वो उन दोनों को कमरे में बंद करके अंडा रखने चले जाता है। सुनार जैसे ही अंडा रखने के लिए अपनी तिजोरी खोलता है तो उसमें बहुत सारे सांप थे और सुनार के हाथ में भी अंडे की जगह सांप था। अरे कोई बचाओ हमें, सांप! और वो सांप उन दोनों को डस लेता है। वो कहते हैं ना, इंसान को कभी लालच में आकर कोई बुरा काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसका अंत बहुत ही बुरा होता है। और मुन्नी मुर्गी को वापस लेकर घर चली जाती है। आरती अपनी बेटी राधा और अपनी सास के साथ सूरत में रहती थी। आरती लोगों के घरों में काम करती थी और उसी से उसका घर चलता था। आरती के पति मोहन का कुछ समय पहले ही देहांत हो गया था। मोहन के जाने के बाद अब आरती ही घर का खर्च उठा रही थी। माँ जी, आज मुझे काम पर जल्दी जाना है। वो मोहिनी मैडम के यहाँ किसी खास रिश्तेदार की शादी है, तो आज उनको शॉपिंग के लिए कहीं जाना है, इसलिए मुझे जल्दी काम खत्म करके आना होगा। मैंने खाना बना के रख दिया है, आप और राधा खाना खा लेना। चलो अभी मैं चलती हूँ। ऐसा कहकर आरती काम पर चली जाती है। आरती जिस मोहिनी मैडम के घर में काम करती थी वो बहुत अमीर लोग थे और वो दिल की भी बहुत अच्छी थी। कुछ देर के बाद दादी आरती को आवाज लगाती है, राधा, ओ राधा, कहाँ चली गई पता नहीं, कहाँ चली जाती है ये लड़की। तभी घर के पीछे से आवाज आती है,
जी दादी जी, मैं यहाँ हूँ।
तू फिर वहाँ चली गई, जब देखो इस मेहंदी के पेड़ पर लटकी रहती है। चल नीचे आ, मेरे साथ काम में मदद करा।
दादी, मुझे आज मेहंदी लगानी है, इसलिए मेहंदी के पत्ते उतार रही हूँ। आप माँ को बोल दो ना।
आरती काम पर चली गई है, तू जल्दी इधर आ, पता नहीं ये लड़की कब सुधरेगी।
आरती के घर के पीछे एक बहुत बड़ा मेहंदी का पेड़ था जिसे उसकी दादी ने लगाया था और अब वो पेड़ बहुत बड़ा हो गया था। राधा जब छोटी थी तब वो अपनी दादी और अपनी माँ को त्योहार के समय मेहंदी लगाते हुए देखती थी, इसलिए अभी राधा भी पेड़ से पत्तियां उतारकर उन्हें अच्छे से कोन में भरकर रख लेती थी और उसके बाद अपने हाथों पर मेहंदी लगाती थी। राधा को मेहंदी लगाना बहुत पसंद था। तभी अचानक एक चीखने की आवाज सुनाई देती है,
आह मम्मी!
क्या हुआ राधा? जब राधा की दादी घर के पीछे जाकर देखती है तो राधा पेड़ से नीचे गिरी हुई थी। हे भगवान, ये लड़की ने कुछ तुड़वा लिया होगा अपना। कहाँ लगी? दिखा मुझे। <laughs> अरे दादी, कुछ नहीं हुआ, मैं बच गई। वो नीचे उतरते समय पैर फिसल गया और मैं धड़ाम से नीचे आ गई। कुछ हो जाता तो अब दांत निकाल रही है। चल उठ, मेरे साथ चल। दादी, मेरी मेहंदी के पत्ते बिखर गए, आप जाओ, मैं इन्हें इकट्ठा करके आती हूँ। दादी वहाँ से चली जाती है और राधा सारे पत्ते इकट्ठे करती है और उन्हें पीस लेती है। ऐसे ही शाम हो जाती है। आरती भी काम करके घर आ गई थी। जब वो खाना खाने के लिए राधा को बुलाती है, राधा जल्दी आ जा, खाना खा ले। तभी राधा उनके पास आती है। माँ, मैंने तो हाथों में मेहंदी लगा ली। अरे ये लड़की तो पागल हो गई है, इसे मेहंदी के अलावा और कुछ नहीं सूझता। जब देखो हाथों में मेहंदी लगाकर घूमती रहती है। चल हाथ धो ले और खाना खा ले। माँ, क्या आप भी, मैंने इतना सुंदर डिजाइन बनाया है और आप बोल रही हो कि मैं हाथ धो लूं। राधा अपने हाथ अपनी माँ और दादी को दिखाती है। मेहंदी तो सच में बहुत सुंदर लगाई है। अरे वाह राधा, तुमने तो पार्लर वालों से भी सुंदर मेहंदी लगाई है। माँ चलो, अब आप मुझे अपने हाथों से खाना खिला दो। फिर आरती अपने हाथों से राधा को खाना खिलाती है। अगली सुबह आरती की सास की तबीयत खराब हो जाती है। अरे माँ, आपको तो बहुत बुखार हो गया है, आपको तो अस्पताल लेके जाना होगा। आरती मन में सोचती है कि आज राधा को वो काम पर भेज दे। आरती जब राधा के पास जाती है और देखती है कि राधा फिर से मेहंदी के पत्ते पीस रही थी। राधा, तो ये मेहंदी के पत्ते छोड़, माँ जी की तबीयत बहुत खराब है, उनको बहुत तेज बुखार हो गया है, मैं उनको अस्पताल लेकर जा रही हूँ। आज तू मेरी जगह मोहिनी मैडम के घर पे काम पर चली जा और ध्यान से काम करना। बस माँ, सारे पत्ते पीस गए हैं, मैं अभी जाती हूँ। आरती अपनी माँ को डॉक्टर से चेक करवाती है और उनका ध्यान रखती है और दूसरी तरफ राधा भी मोहिनी मैडम के घर पर सब अच्छे से काम कर रही थी। तभी राधा को मोहिनी मैम की आवाज सुनाई देती है। वो फोन पर किसी से गुस्से से बोल रही थी। देखो, मैं तुम्हारा पार्लर बंद करवा दूंगी। तुम लोग ऐसे मौके पर मुझे मना कैसे कर सकते हो? मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगी। और वो गुस्से से फोन काट देती है। राधा उनको परेशान देखकर उनके पास जाती है और पूछती है, क्या हुआ मैडम जी, आप इतनी परेशान क्यों हो? मुझे कल शादी में जाना है और मैंने आज घर में पार्लर वाली को बुलाया था मेहंदी लगवाने के लिए, लेकिन ऐन मौके पर इन्होंने मुझे मना कर दिया। बोल रहे हैं कि शादियों की वजह से पार्लर में बहुत लोग आए हुए हैं, इसलिए वो यहाँ आकर मेहंदी नहीं लगा सकते। मैडम, अगर आप चाहें तो मैं आपको मेहंदी लगा सकती हूँ।
क्या तुम और मेहंदी? हाँ मैडम जी, मैं बहुत अच्छी मेहंदी लगा लेती हूँ। मैंने दो दिन पहले ही अपने हाथ में मेहंदी लगाई थी, ये देखो। आप चिंता मत करो, मैं आपको बहुत अच्छी मेहंदी लगाऊंगी। मोहिनी को राधा की मेहंदी अच्छी लगी। मैंने कल घर पर कुछ मेहंदी के कोन बनाए थे, मैं वो लेकर आती हूँ। मोहिनी अपने ड्राइवर को राधा के साथ भेज देती है और वो दोनों घर से मेहंदी लेकर आते हैं। राधा मोहिनी मैडम के हाथों पर बहुत सुंदर डिजाइन बनाती है। राधा ने जो मोहिनी मैडम के हाथों पर मेहंदी लगाई थी वो बहुत सुंदर थी। राधा, तुमने तो बहुत सुंदर मेहंदी लगाई है, ऐसे सुंदर डिजाइन तो पार्लर वाले भी नहीं लगाते, तुमने तो कमाल ही कर दिया। ये लो तुम्हारी मेहनत। नहीं मैडम जी, मैं ये नहीं रख सकती। अरे क्यों नहीं रख सकती, ये तो तुम्हारी मेहनत की कमाई है। मेरी उस पार्लर वाली के साथ ग्यारह सौ रुपए की बात हुई थी, वो तो आई नहीं मेहंदी लगाने। अब मुझे तुमने मेहंदी लगाई है तो ये पैसे तुम्हारे हुए ना। फिर राधा वो पैसे रख लेती है और मोहिनी ड्राइवर को राधा को घर छोड़ने को बोलती है। राधा आज बहुत खुश थी क्योंकि उसे पहली बार किसी काम के लिए इतने पैसे मिले थे। राधा घर पहुंचकर पैसे अपनी माँ को देती है। राधा की माँ और दादी भी बहुत खुश हुए थे। दूसरी तरफ मोहिनी की मेहंदी बहुत अच्छी लगी थी। शादी में सब मोहिनी की मेहंदी को बहुत पसंद करते हैं और उससे मेहंदी वाली के पार्लर का एड्रेस भी मांगते हैं और उन सब लेडीज को वो राधा के बारे में बताती है। सब दुल्हन की मेहंदी से ज्यादा मोहिनी मैडम की मेहंदी की बातें कर रहे थे। अगले दिन मोहिनी अपने दोस्तों के साथ राधा के घर जाती है।
अरे मैडम जी, आप यहाँ?
राधा, तुम्हारी लगाई हुई मेहंदी को शादी में सबने बहुत पसंद किया, इसलिए मेरी ये दोस्त अपनी बेटी की शादी के लिए मेहंदी की बुकिंग कराने के लिए तुम्हारे पास आए हैं। राधा और उसके घर वाले ये बात सुनकर बहुत खुश होते हैं। अब राधा लोगों को मेहंदी लगाती थी, जिसके बदले उसे अच्छे पैसे भी मिलते थे। अब राधा का काम बहुत अच्छा चल रहा था। राधा की मेहंदी लगाने की कला को देख बड़े बड़े पार्लर वाले राधा को अपने पार्लर में काम करवाने के लिए बोल रहे थे। फिर राधा एक बड़े पार्लर में काम करने के लिए तैयार हो जाती है और वहाँ वो मेहंदी लगाने के बाद जो समय बचता था उसमें पार्लर का बाकी काम भी सीख लेती है। अब राधा मेहंदी लगाने के साथ साथ पार्लर का बाकी काम भी बहुत अच्छे से कर लेती थी। एक दिन राधा अपनी माँ को बताती है,
माँ, मुझे मेहंदी के साथ साथ बाकी काम भी आ गया है, अब मैं अपना पार्लर का काम शुरू करना चाहती हूँ।
अरे ये तो बहुत अच्छी बात है बेटा।
मैं तुम्हें ज्यादा पढ़ा तो नहीं पाई, लेकिन तुम अपनी मेहनत और लगन से यहाँ पहुंची हो। तुम्हें जो सही लगे वैसे कर सकती हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। उसके बाद राधा अपना पार्लर शुरू करती है और उसके काम से लोग बहुत खुश थे। उसके पार्लर में दिन भर बहुत लोग आते थे और राधा की माँ आरती ने भी लोगों के घरों में काम करना बंद कर दिया था। राधा ने अब सब कुछ बहुत अच्छे से संभाल लिया था और वह तीनों बहुत खुश थे।